दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy में स्वागत है। Railway Group D वालों के लिए अभी टाइम बिल्कुल नहीं बचा है दोस्तों, और अभी आपको कुछ भी नया नहीं पढ़ना है। जितना हो सके प्रैक्टिस करिए, और प्रैक्टिस के लिए डेली मैं आपके लिए 100 से 150, 200, 300 क्वेश्चन भी लेके आता हूँ कभी-कभी, तो आप लोग एक भी वीडियो को मिस मत करिए। और जो मैंने बिल्कुल Exam वाले प्रश्न की एक Playlist बनाई है ना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इतना चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूँ ना इस टाइम पे, अगर आप ये बिल्कुल Exam वाले प्रश्न की वीडियो देख लोगे ना सारी, तो आपके Exam में डायरेक्ट क्वेश्चन फंसेंगे, क्योंकि उसमें सब कुछ कवर करा रखा है मैंने। एक बार जाके चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। और आज की वीडियो में हम विज्ञान के 35 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। आपका स्कोर क्या रहेगा दोस्तों 35 में से, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप PDF भी Download करके पढ़ सकते हैं दोस्तों, दो PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। बाकी टाइमिंग नोट कर लीजिए, ये सभी वीडियोस आती हैं पूरा दिन Only Topstudy चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और दोस्तों वीडियो को यार लाइक कर दिया करें, काफ़ी कंजूसी कर रहे हैं हम, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और आप लाइक करने में कंजूसी कर रहे हैं, तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना भाई। चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, असत्य फल यानी कि फॉल्स फ्रूट उत्पन्न होते हैं, यानी कि असत्य फल दोस्तों आपको बताने हैं उत्पन्न होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, मैं आपको ना हर एक क्वेश्चन में कुछ सेकंड दूँगा दोस्तों, ताकि आप उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकें। और जो भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा, मैं उस पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर दूँगा, तो उस क्वेश्चन को बिल्कुल भी हल्के में मत लेना, मतलब ठीक है, याद कर लेना, रट लेना उस क्वेश्चन को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पुष्पक्रम से, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन है, यानी कि असत्य फल जो होते हैं वो पुष्पक्रम से उत्पन्न होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। और सत्य फल दोस्तों ट्रू फ्रूट्स उत्पन्न होते हैं, तो ये होते हैं आपके, जल्दी से बताइए, बिल्कुल सही किया है अगर आप लोग, अ, सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी लगा रहे हैं अंडाशय से, ठीक है, तो दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों, कॉर्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? यार मतलब बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आंसर आ जाना चाहिए सभी का भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर बताइए। तो देखिए कॉर्निया जो है मानव शरीर के किस अंग का भाग है, तो ये दोस्तों नेत्र का भाग है, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। क्वेश्चन नंबर फोर है, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है दोस्तों? घेंघा रोग किस विटामिन की कमी से या किस आयोडीन की कमी से होता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर है आयोडीन की कमी से होता है दोस्तों घेंघा रोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, नेत्रदान में दाता के आंखों का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? नेत्रदान में दोस्तों आंखों का कौन सा भाग जो होता है जो दान किया जाता है? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर है कॉर्निया, यानी कि right answer is option A. ये आपको याद रखना है पांचवें क्वेश्चन के बारे में। छठा क्वेश्चन है, किस मानव अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत-, उत्पादित होता है?
तो छठा क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो मानव शरीर के किस अंग में दोस्तों कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न होता है सर्वाधिक? तो वो लीवर में दोस्तों, यानी कि यकृत इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, मशरूम से बहुतायत में मिलता है। तो मशरूम में दोस्तों क्या होता है सबसे अधिक? बिल्कुल सही उत्तर क्या है, अगर आप लोगों ने यहाँ पर प्रोटीन आंसर लगाया है, मशरूम में दोस्तों प्रोटीन होता है काफ़ी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर है, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन दोस्तों पाए जाते हैं दालों से। ठीक है, तो राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, तंबाकू में पाया जाने वाला रसायन दोस्तों कौन सा है? तो तंबाकू में पाए जाने वाला रसायन कौन सा है दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा निकोटीन। बिल्कुल सही उत्तर क्या है, अगर आप लोगों ने यहाँ पर बी राइट आंसर लगाया दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन यकृत में संचित किया जा सकता है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन ए, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक है? तो ये बताइए भाई, बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या जो है वो सबसे ज़्यादा होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उंगलियों में, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चल, चलित है होता है, ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा छह मांसपेशियों से, यानी कि राइट आंसर इज बी. ये आपको दोस्तों याद रखना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, क्वाशियोरकर तथा मरास्मस बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? तो ये बीमारी दोस्तों होती है किसकी कमी के कारण? राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन की कमी के कारण, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह का कारण क्या है? तो डायबिटीज़ का दोस्तों कारण क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा इंसुलिन की कमी, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, खून का थक्का किस विटामिन की कमी के कारण नहीं बनता है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, खून का थक्का किस विटामिन के कमी के कारण नहीं बनता है? तो सिक्सटीन का राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर बी हो जाएगा, विटामिन के की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। तो सबसे अधिक लोहा दोस्तों अंडे में, सब्जियों में, दूध में या सेब में? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा हरी सब्जियों में दोस्तों यहाँ पर सबसे अधिक लोहा पाया जाता है, यह आपको याद रखना है। एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न रोग है।
तो एलर्जी हो जाती है कई बार दोस्तों, ये किसकी उत्पत्ति के कारण रोग है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दमा, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है एंटी टॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन दोस्तों किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टेटेनस की, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 19 का दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता है? इन चारों में से कौन सा रोग ऐसा है जो ठीक नहीं किया जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कलर ब्लाइंडनेस, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। कलर ब्लाइंडनेस को ठीक नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, विडाल टेस्ट का उपयोग किसकी संभावना की जांच के लिए किया जाता है? तो विडाल टेस्ट दोस्तों किया जाता है किसकी संभावना की जांच के लिए? तो राइट आंसर हो जाएगा इक्कीसवें का आपका टाइफाइड की जांच के लिए, यानी कि बी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा इक्कीसवें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है, एस एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है। तो एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी दोस्तों कौन कहाँ पर है, कहाँ पर होती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आंखों से संबंधित है, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? दोस्तों चेचक के टीके की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर होगा एडवर्ड जेनर ने, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मवेशियों में अर्गोटिज्म रोग होता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा आपका कवकों द्वारा, यानी कि C is the right answer. Question number twenty four का राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ओ आर टी किसके रोगोपचार से संबंध है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पच्चीसवें का अतिसार से, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। एच आई वी संबंधित है दोस्तों, ये बताना है। तो छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एच आई वी संबंधित है एड्स से, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निमोनिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है? दोस्तों निमोनिया रोग प्रभावित करता है आपका किसको? फेफड़ों को, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, निमोनिया किसके कारण होता है? तो निमोनिया दोस्तों किसके कारण होता है? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया के कारण, यानी कि ए यहाँ पर सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का। उनतीसवां क्वेश्चन है, रिकेट्स ए है एक बीमारी। तो उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किससे संबंधित बीमारी है ये? रिकेट्स एक बीमारी है दोस्तों जो कि हड्डियों से संबंधित है, हड्डियों की बीमारी है। तो राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। किसके इलाज में कीमोथेरा थेरेपी उपयोग किया जाता है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, कैंसर के, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी किसे प्रभावित करती है दोस्तों? तो थर्टी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेरुदंड को, यानी कि राइट आंसर इज सी। तो थर्टी वन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। एथलीट फुट रोग किससे संबंधित है? एथलीट फुट दोस्तों ये बीमारी किससे संबंधित है? तो थर्टी टू का राइट आंसर आपका हो जाएगा फंगस, यानी कि राइट आंसर इज बी. तो ये आपको याद रखना है बत्तीसवें क्वेश्चन का। टिटनस रोग किस जीवाणु से होता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका सी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, टिटेनस बीमारी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉकजा, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी रहेगा। चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। सर्वप्रथम जीवाणु का पता लगाया था किसने दोस्तों? तो पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तो ल्यूवेन हॉक ने, यानी कि राइट आंसर इज बी, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज दोस्तों किसने की थी? तो छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल सही है आर्किमिडीज ने, यानी कि राइट आंसर इज डी. सैंतीसवां क्वेश्चन है, जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? और ये हमारा क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, ये हमारा यानी कि आज की बूस्टर, क्विज बूस्टर का क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के क्वेश्चंस, और बाकी आप PDF Download करके पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और इसके अलावा दोस्तों मेरी Playlist है एक, Railway Group D बिल्कुल Exam वाले पर्सन के नाम से, उस Playlist को एक बार स्टार्टिंग से देखना शुरू करिए दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त Playlist है और आपके Exam में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस बनेंगे वहाँ से, आप देख लेना। सत्रह तारीख से एनालिसिस होगा तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बताऊंगा कि, कि कौन-कौन से क्वेश्चंस बने हैं। ठीक है, तो टाइमिंग भी नोट कर सकते हैं। ये दो, ये दो क्लास तो होती है, दो क्लास सुबह आती है मॉर्निंग में, Topic Wise Current Affairs की और डेली करंट अफेयर की, उनको भी देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो अपलोड होती है आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care.